Watching programmers bhava. आज हम लोग जिस सेक्शन को स्टार्ट कर रहे हैं, कर रहे जा रहे हैं वो है Object-Oriented PHP का OOPS का ये नेक्स्ट वीडियो होगा, जो कि हमारा सातवां वीडियो होगा, ठीक है ना। इसको उसी सीरीज़ में मैं सातवां वीडियो कंबाइन कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे सिक्स वीडियो तक हो चुका है इंटरफेस तक। तो अगर आपने वीडियो पहले नहीं देखा है तो आप इसको एक बार जरूर देख लीजिएगा, और आप ये वीडियो देख रहे हैं तो मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि आपने पिछला वीडियो जरूर देख लिया होगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं कि static class, static function and static variables क्या होते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम सीधा चलते हैं कोडिंग राउंड में और यहाँ से स्टार्ट करते हैं फॉर्मेट कि Static variables वगैरह क्या होते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर आते हैं। अगर हम नॉर्मल एक क्लास बनाते हैं, क्लास का नाम है वन, जैसा कि बनाते आए हैं, तो मैंने यहाँ पर एक वेरिएबल बना लिया जो कि सिंपल सा डॉलर नम, जिसकी वैल्यू रख दिया मैंने हंड्रेड। अगर मैं इस फंक्शन को क्लास एक वेरिएबल बनाया मैंने, तो मुझे अगर एक्सेस करना है तो मैं क्या करूँगा, ऑब्जेक्ट बनाऊँगा equal to new class one और लिखूँगा dollar O B J arrow dollar num, यानी कि इस डेटा को मैं एक्सेस कर लूँगा इको करके, ठीक है। ये सिंपल सा केस है जिसमें आप देख सकते हैं कि रिकॉर्ड हमारा आ, ओके डॉलर लग गया। हम्म, चलिए अब देखिए यहाँ पर ज़रा आपका रिकॉर्ड हंड्रेड आ गया, ठीक है। आपने देखा क्या, मैंने एक सिंपल सा वेरिएबल बनाया, ये एक बाय डिफ़ॉल्ट हमने वेरिएबल बनाने के बाद सीधे फंक्शन को कॉल कर लिया, ऑब्जेक्ट को कॉल कर लिया ऑब्जेक्ट के थ्रू। अब बात आती है कि अगर फंक्शन बनाते हैं तो फिर क्या होगा, तो मैं एक फंक्शन भी बना लेता हूँ। सिंपल सा फंक्शन पे चलते हैं और इसका नाम रख दिया चेंज, वैल्यू चेंज फंक्शन के लिए, और यहाँ पर अभी के लिए मैंने लिख दिया टेस्ट, ठीक है। ये फंक्शन कॉल किया। अगर मैं इस फंक्शन को कॉल करता हूँ डॉलर ओबीजे के थ्रू चेंज को कॉल किया मैंने, तो आप देख सकते हैं सिंपल सा टेस्ट हमारा रिकॉर्ड प्रिंट हो जाना चाहिए। आप देख सकते हैं हंड्रेड एंड टेस्ट प्रिंट हुआ। अब बात आती है कि कहना क्या चाह रहे हैं। कहना मैं ये चाह रहा था कि अगर अभी तक नॉर्मल केस में चल रहा था, बट अगर मैं इसी वेरिएबल को मैं बना देता हूँ स्टैटिक, स्टैटिक बना देता हूँ तो क्या होगा, आप देख सकते हैं एक एरर आ गई। क्या एरर आ रही है? इसका मतलब यह है कि जब भी आप किसी वेरिएबल को स्टैटिक बनाते हैं और उसको आप एक्सेस करना चाहते हैं ऑब्जेक्ट के द्वारा, तो ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। तो क्वेश्चन ये बना कि अगर हम किसी वेरिएबल को स्टैटिक बनाते हैं तो क्या चेंजेस आएगा, सबसे पहले वो ऑब्जेक्ट के द्वारा डायरेक्टली एक्सेस नहीं हो सकता। तो क्वेश्चन बना किससे एक्सेस होगा, वो एक्सेस हो सकता है क्लास के नेम से, बिना ऑब्जेक्ट बनाए हुए, यानी उसे ऑब्जेक्ट बनाने की जरूरत नहीं है, उसको एक्सेस करने के लिए, उसकी वैल्यू चेंज करने के लिए ऑब्जेक्ट बनाने की जरूरत नहीं है, सीधे क्लास के नाम से एक्सेस हो सकता है। इट मीन्स यहाँ पर एरर है तो मैं क्या करने जा रहा हूँ, यहाँ पे मैं सीधा लिखूंगा क्लास का नाम। तो क्लास का नाम क्या था, क्लास वन, और बस यहाँ कॉल करने का तरीका बदल जाएगा, कोलन कोलन एंड यहाँ लगाना पड़ेगा डॉलर। अगर मैं ये लिख देता हूँ तब देखिए ज़रा क्या आता है।
अब देख सकते हैं हंड्रेड एंड टेस्ट आपका आ गया। आपने देखा नॉर्मल फंक्शन था, इसको इसको मैंने डायरेक्टली ऑब्जेक्ट से कॉल किया और जो वेरिएबल बन गया उसको मैंने किससे बना लिया, आ, आ, क्लास के नाम से कॉल कर लिया, ठीक है ना। आप देख सकते हैं वेरिएबल को मैंने क्लास के नाम से एक्सेस किया। अब एक काम करते हैं, अगर मैं इसी को अगर नॉन स्टैटिक बना देता हूँ तो क्या मैं इसको ऑब्जेक्ट से क्लास से कॉल कर सकता हूँ क्या? एक बार देखिए जरा, एरर आ गई, access to undeclared static property. इसका मतलब यह है कि जब भी किसी क्लास, किसी वेरिएबल को हमें डायरेक्टली कॉल करना होगा तो वो वेरिएबल क्या होना चाहिए, मस्ट है कि वो स्टैटिक होना चाहिए, तभी हम क्लास के नाम से एक्सेस कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते। अब दूसरी प्रॉपर्टी क्या आती है, अगर मैं इस वेरिएबल को मतलब इस फंक्शन को बना दूं स्टैटिक, हाँ एक और चीज़ समझ लेते हैं, यहीं पे अगर मैंने वेरिएबल को एक्सेस कर लिया, अब पॉइंट आता है, इसको मैं हटा दे रहा हूँ अभी थोड़ी देर के लिए, और मैं यहाँ लिखता हूँ class one colon colon change, function call किया और यहाँ पर मैं बना देता हूँ इसको स्टैटिक, ठीक है, वेरिएबल स्टैटिक बना देता हूँ तो इस लाइन में एरर आनी नहीं चाहिए, लाइन नंबर नाइन में कोई एरर नहीं आनी चाहिए। आप देख सकते हैं हंड्रेड आ रहा है और यहाँ पर देखिए टेस्ट कॉल हो रहा है। अब बात आ रही है ये काम कैसे कर रहा है, नॉन स्टैटिक वेरिएबल है, शुड नॉट बी कॉल्ड, ठीक है, ये प्रॉब्लम यहाँ पर क्रिएट कर रहा है। इसका मतलब ये फंक्शन जो कॉल हो रहा है यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ रही है। अच्छा, अब ये जो स्टैटिक है अगर मैं यहाँ पर लगा दूँ तो क्या होगा, स्टैटिक लगाते ही आप देख सकते हैं कि वेरिएबल और फंक्शन दोनों ही कॉल हो जाएंगे। क्या बात समझ में आई? समझ में आया कि अगर हम किसी वेरिएबल को स्टैटिक बनाते हैं या किसी मेथड को स्टैटिक बनाते हैं तो हमें उसके लिए ऑब्जेक्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है, हम सीधा बिना ऑब्जेक्ट के कॉल कर सकते हैं by the help of class name. But यहाँ पर जो कॉल करने का तरीका है वहाँ पर हो जाएगा क्लास का नेम कोलन कोलन वेरिएबल का नेम, उसके पहले डॉलर लगेगा एंड क्लास फंक्शन है तो फंक्शन का नेम। अब एक पॉइंट ये समझ में आना जरूरी है कि अगर नॉन स्टैटिक फंक्शन होगा जिसके अंदर स्टैटिक नहीं लगा होगा तो उसको मैं क्लास के नाम से डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता, और वेरिएबल भी अगर होगा तो उसको भी एक्सेस नहीं कर सकता। तो एक क्वेश्चन बनता है कि जैसे ऑब्जेक्ट को हमने ट्राई किया था, ऑब्जेक्ट के थ्रू इसको एक्सेस करने की कोशिश की वेरिएबल को तो एरर दे दिया, क्या मैं फंक्शन कॉल करके देखूं क्या? चलिए, तो अगर स्टैटिक फंक्शन है और अगर मैं इसको ऑब्जेक्ट से कॉल करता हूँ तो क्या होता है, देखिए जरा, मैंने यहाँ पर कॉल कर लिया, चेंज फंक्शन कॉल किया और आप देख सकते हैं आउटपुट क्या आता है। देखिए एक बार और रिजल्ट आपका आ गया। अब बात आती है कि ये क्यों हो रहा है। देखिए जब भी हम स्टैटिक वेरिएबल फंक्शन की बात करते हैं तो फंक्शन जो होता है वो क्लास का मेंबर तो है ही, साथ ही साथ ऑब्जेक्ट का भी मेंबर है। जब क्लास का मेंबर है तो इसका मतलब ये ऑब्जेक्ट के थ्रू भी एक्सेस होगा। लेकिन जब यहाँ स्टैटिक की बात करते हैं वेरिएबल को, तो ये वेरिएबल जो है स्टैटिक स्कोप में बनता है, तो इसके थ्रू हम क्लास के नाम से ही कॉल कर सकते हैं, डायरेक्टली ऑब्जेक्ट से कॉल नहीं कर सकते। यहाँ पर एक बात समझ में आ रही है, सिंपल सी बात समझिएगा, अगर किसी वेरिएबल को स्टैटिक आप बनाते हैं तो उसको सिर्फ हम क्लास के नाम से एक्सेस कर सकते हैं, ऑब्जेक्ट से एक्सेस नहीं कर सकते। लेकिन अगर किसी फंक्शन को हम स्टैटिक बनाते हैं तो वो फंक्शन क्लास के नाम से भी कॉल हो सकता है और ऑब्जेक्ट के नाम से भी कॉल होता है। याद रखने वाली बात है। बट अगर मैं फिर से बोलूँ, अगर मैं कहता हूँ कि स्टैटिक वेरिएबल, अगर कोई फंक्शन स्टैटिक नहीं है तो वो सिर्फ ऑब्जेक्ट से ही कॉल हो सकता है, क्लास से कॉल नहीं हो सकता। आई होप मेरी बात आप समझ गए होंगे। इनकेस अगर आपको डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा।
जहाँ तक है मुझे, मैंने बात को क्लियर कर दिया। अब पॉइंट आता है नेक्स्ट। अब बात आती है कि अगर मैं इस वेरिएबल को सपोज एक दूसरा पॉइंट सिखा, सिखाता हूँ। अब देखिए इसमें ऑब्जेक्ट को हटा देता हूँ। जैसे आपको याद हो तो हम लोगों ने एक पढ़ा था कि फंक्शन, अगर आपने पिछले वीडियोस देखे होंगे तो आपको पता होगा कि मैं किसी अगर फंक्शन को नॉर्मल फंक्शन बनाता हूँ, ठीक है, नॉर्मल फंक्शन मान लो उसका नाम रख दिया सो, इसके अंदर मुझे इस वेरिएबल को एक्सेस करना है तो मैं डायरेक्टली एक्सेस कर सकता हूँ बाय यूजिंग दिस। मैं लिख देता हूँ इको डॉलर दिस के अंदर नम को, सही है। मैं इसको कॉल कर सकता हूँ ऑब्जेक्ट के द्वारा, तो मैंने लिखा डॉलर ओबीजे कोलन सो, ठीक है, ये फंक्शन हमारा कॉल हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें आउटपुट मिलना चाहिए। एक मिनट, एक मिनट, डॉलर नम सम, पहले इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ, ठीक है, एंड यहाँ पे आते हैं, देखिए एकदम परफेक्टली काम कर रहा है, यानी यहाँ पर नम वाली, अच्छा एरर यहाँ पर थी, इस वजह से एरर आ रही थी, ठीक है। अब आप देख सकते हैं सम सो के अंदर मैंने इस वेरिएबल को कॉल किया, एकदम सही चल गया। एक काम करते हैं, इसका नाम वन कर देते हैं, यहाँ पर भी वन कर देते हैं, और एक वेरिएबल और बना लेते हैं और इसको बना लेते हैं स्टैटिक। एक और वेरिएबल बना लेते हैं पब्लिक डॉलर नम टू। ध्यान से देखिएगा, इसको बात को समझना है क्या कर रहे हैं। अच्छा, इसके थ्रू हमने डायरेक्टली एक्सेस किया, हमारा फंक्शन वैल्यू कॉल हो रही है। अगर मैं यहीं पर यहाँ पर प्लस लगा करके लिख देता हूँ प्लस डॉलर दिस के थ्रू डॉलर नम को मैंने कॉल कर लिया नम, नम टू को, तो हमारा रिजल्ट जो आएगा वो थ्री हंड्रेड आ जाना चाहिए। एक मिनट, हम्म, अच्छा डॉलर लग गया, ओके, रिजल्ट थ्री हंड्रेड। आप देख सकते हैं हंड्रेड प्लस टू हंड्रेड थ्री हंड्रेड। अब एक काम करते हैं, इसी वेरिएबल को मैं सेम लॉजिक मैं यहाँ पर लिखता हूँ। अगर मैं यही चीज़ सेम यहाँ पर स्टैटिक फंक्शन के अंदर लिखता हूँ तो क्या होता है, अब आप देखिएगा एरर आएगी। अभी यहाँ पर क्या है, फंक्शन हमने लिख तो दिया, अब इसको मैं कॉल करता हूँ, ठीक है, तो मैं इसको क्लास के नेम से कॉल कर लेता हूँ, ओके। आप देख सकते हैं एरर आ गई। क्या कह रहा है, using this when not in object context. अब प्रॉब्लम ये आ रही है कि नॉर्मल फंक्शन जो थे, जो नॉन स्टैटिक फंक्शन थे, वो ऑब्जेक्ट बनाने के द्वारा कॉल होते थे, और दिस किसको रखता था, करंट ऑब्जेक्ट को रखता था। जब वही चीज़ पे जब मैंने एक फंक्शन बनाया जो कि स्टैटिक है और उसके अंदर मैंने दिस यूज़ किया तो उसने एरर दे दिया। क्यों एरर दे दिया? क्योंकि दिस किसको रखता है, करंट ऑब्जेक्ट को रखता है, और स्टैटिक के केस में ऑब्जेक्ट तो बन ही नहीं रहा है, वो तो क्लास के नाम से कॉल हो रहा है, तो इस वजह से यहाँ पर दिस के थ्रू ये डेटा एक्सेस नहीं हो सकता। तो पॉइंट बना कि इसको हम कैसे एक्सेस करें। अच्छा, तो मैं क्या करता हूँ, पहली बात तो ये ध्यान रखना है कि स्टैटिक फंक्शन के अंदर स्टैटिक वेरिएबल ही एक्सेस हो सकता है, ठीक है, ये पॉइंट, पॉइंट आपको समझ में आना चाहिए। चलिए भाई, ये भी बना दिया। लाइन नंबर सिक्स में उसने एरर दे दिया। अभी ये है दिस कॉन्टेक्स्ट आपने जो लगाया है, इस वजह से आपको दिक्कत आ रही। कमेंट कर देता हूँ एक मिनट, आप देखते हैं जरा। अभी भी आप देखिएगा static accessing static property class num is non static in the context, ये सेम प्रॉब्लम वही आ रही है। इसका मतलब ये है यहाँ पर भी वही काम करते हैं, स्टैटिक लगा देते हैं, इसमें भी स्टैटिक लगा दें। चलिए भाई, क्या अब हो जाएगा? अब भी ढेर सारी एरर आ रही है। अब बात आती है कि कॉल कैसे होने वाला है। चलिए, तो इसको कॉल करने के लिए अब आप यहाँ देख सकते हैं ऑब्जेक्ट के थ्रू भी एरर आ गई। इसका मतलब ऑब्जेक्ट वेरिएबल के अंदर स्टैटिक वेरिएबल डायरेक्टली एक्सेस नहीं हो सकता। सिंपल भाषा में समझिएगा, अगर मैं स्टैटिक वेरिएबल को बनाता हूँ तो ये नॉन स्टैटिक फंक्शन के अंदर डायरेक्टली एक्सेस नहीं हो सकता। स्टैटिक वेरिएबल सिर्फ स्टैटिक फंक्शन के अंदर ही एक्सेस होगा। अब क्वेश्चन मतलब अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ तो क्या ये काम करेगा? नहीं, अब एरर आएगी। क्या एरर आएगी? कह रहा है दिस इज अननोन. दिस मतलब करंट ऑब्जेक्ट, और आप इसको यूज कर रहे हो स्टैटिक वेरिएबल, तो ऑब्जेक्ट तो बन ही नहीं रहा है। इस फंक्शन को कॉल करने के लिए ऑब्जेक्ट नहीं बन रहा है। तो यहाँ पर देखिएगा स्पेशल तरीका है, यहाँ पर यूज करना पड़ता है सेल्फ। सेल्फ एक कीवर्ड है जिसके थ्रू एक्चुअली में कीवर्ड कह सकते हो जो रखता है सेम क्लास का रेफरेंस। एंड अब हमने यहाँ पर क्या यूज़ कर लिया, डॉलर दिस। इसका मतलब ये है कि अगर स्टैटिक वेरिएबल को स्टैटिक फंक्शन के अंदर कॉल करना है तो उसके लिए दिस कीवर्ड ना लगा करके हम यूज़ करते हैं सेल्फ। अब आप देखिएगा जरा, ये आएगी, यहाँ प्रॉब्लम आ गई, 300 सॉल्व हो गई। अब प्रॉब्लम कहाँ बनी है, इस जगह पर बनी हुई है, ठीक है ना। आप समझ रहे होंगे क्यों। चलिए इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ, ये एरर यहाँ पर खत्म हो जानी चाहिए, खत्म हो गई। आप देख सकते हैं ये प्रॉब्लम खत्म। इसका मतलब क्या समझ में आया, जब भी किसी स्टैटिक वेरिएबल को स्टैटिक फंक्शन के अंदर कॉल करना होगा तो क्या यूज़ करना पड़ेगा, सेल्फ यूज़ करना पड़ेगा, ना कि दिस। इसका मतलब अगर मुझे नॉर्मल वेरिएबल को यूज़ करना है तो मैं यहाँ पर यूज़ करूँगा public dollar N one ten and public dollar N two thirty, ठीक है। और यही काम मैं यहाँ पर अब मैं एक्सेस करूँगा तो बिल्कुल कर सकता हूँ। यहाँ पर दिस की जगह नम हो जाएगा, एन वन हो जाएगा एंड यहाँ पर क्या हो जाएगा, एन टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये दो बातें आपको शायद क्लियर हो गई होंगी। रिजल्ट आप देख सकते हैं फोर्टी आ रहा है। तो आपको एक बात समझ में आई, इस पूरे प्रोग्राम में एक बात समझ में आ रही है, वो ये है कि जब भी हम किसी भी स्टैटिक वेरिएबल को बनाएंगे तो वो सिर्फ स्टैटिक फंक्शन के अंदर कॉल होगा और स्टैटिक फंक्शन के अंदर सिर्फ स्टैटिक वेरिएबल ही एक्सेस हो सकता है। और अगर हम इस स्टैटिक वेरिएबल को एक्सेस करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर दिस कीवर्ड नहीं लगेगा, यहाँ पर क्या लगाना पड़ेगा, सेल्फ लगाना पड़ेगा। और स्टैटिक फंक्शन को हम ऑब्जेक्ट के द्वारा तो कॉल कर सकते हैं, लेकिन ऑब्जेक्ट के द्वारा कॉल कर सकते हैं और क्लास के द्वारा दोनों कॉल कर सकते हैं। लेकिन अगर नॉन स्टैटिक फंक्शन है तो वो सिर्फ ऑब्जेक्ट द्वारा कॉल होगा, क्लास के द्वारा कॉल नहीं हो सकता। ये था पूरा एक्चुअली में static and static function and static variable. अब एक जाते जाते क्वेश्चन आपसे पूछ के जा रहा हूँ, अगर मैं यहाँ पर कंस्ट्रक्टर बनाता हूँ तो क्या ये कॉल होगा? स्टैटिक फंक्शन अगर मैं बना रहा हूँ, स्टैटिक फंक्शन का यूज़ कर रहा हूँ, तो क्या यहाँ पर कंस्ट्रक्टर यूज़ हो सकता है? तो आप इसको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलिए। Thanks for watching.